तो यहां पर संथ सीम को आशिरवाद देने पहुचे चंडीगर्ट से बड़ी खबार राज्य मंत्री राजेश नागर का बयान इंडिया नियूस से खास बापचीत में राजेश नागर नहीं ये बयान दिया संप सीएम को आशिरवाद देने के पहुँद है क्योंकि आज मुख्य मंतरी आवास पर एक बड़ा संथ समेलन जो है मुख्य मंतरी आवास पर किया गया संथ मुख्य मंतरी को आशिरवाद देने के लिए पहुँचे आज पूरे भारत वर्ष सादू संथ महात्मा पर पहुचे हैं और हवन में शामिल होकर हमारे मुख्य मंतरी स्री नाइब सेनी जी को बहुत-बहुत सुब कामनाय और बधाई देने के लिए यहां पर आए आशिरवाद देने के लिए यहां पर आए और अभी तक ये सादू संथ हमारे सभी यहां पर बैठे हैं सबका सम्मान किया गया सबको अभी भोजन भी कराया जाएगा और जिस तरह का माहुन यहां पर बना था पूरे भारत वर्ष के जो वाला एक माहुल था यहां पर उसके बाद ही आगे की जो कारे करम है या काम है उसको शुरू किया जाता था देखो भारती जनता पार्टी ऐसी पार्टी है जो सादू, संत, महात्माओं की सम्मान करती है और ये आज से नहीं भारत वर्ष में पहले से ही रिशी मुनियों का सम समान हुआ करता था, उनको गुरू माना जाता था, उनको नाम लेके ही कोई नए काम की शुरूआत की जाती है तो ये भारती जनता पार्टी की तरफ से ही ऐसा होता है, इसी पार्टी में होता ना कि दूसरी पार्टियों में इनको सम्मान या मान दिया जाता है आपको खादय पूर्ती विभाग के साथ साथ और भी डिपार्टमेंट दिये गए हैं आगे क्या रहेगा किस तरीके से काम करेंगे कोई मीटिंग वगरा बुलाई गई है क्योंकि विंटर सीजन आ रहा है जो कि सरकार की योजना है कि विंटर में बाजरा जो है वो गरीब त आप से किया जाएगा आप लगातार जिस तरीके से लापरवा अधिकारी थे उनको बीचे तावनी दीती कि अब काम करना शुरू कर दे लापरवा ही नहीं चलेगी तो मैसिस देना चाहेंगे कि जनता के कोई काम रुके ना उनको परिशान ना किया जाए क्योंकि सरकार का अब यही दावाय कि किसी को परिशान नहीं होने दिया जाए जनता ने हमें चुनकर भेजा हैं जनता के जन प्रतिनिदी हैं और अगर जनता के काम नहीं करेंगे तो हमारा बनने का कोई उचित नहीं बनता है तो इसलिए अधिकारियों को हमने सबस्ट बोल दिया है जो काम कर सकता है